हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको बताता हूँ कि आप BlueJ जो मेनली आईसीएसई में नाइन्थ और टेंथ में एक सॉफ्टवेयर यूज़ होता है या एक कंपाइलर यूज़ होता है java के लिए, उसको कहाँ से डाउनलोड करेंगे। बहुत सिंपल है। तो BlueJ डॉट ओ आर जी आप इस वेबसाइट से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप गूगल क्रोम खोलें और उसमें BlueJ dot O R G website आप खोल लीजिए, BlueJ डॉट ओ आर जी। तो इसमें देखेंगे जैसे ये वेबसाइट खुलेगी, ये BlueJ का साइन भी आ जाएगा और इसमें अलग-अलग वर्जन के लिए हैं। तो सबसे पहला जैसे जनरली विंडोज़ है या जो है, आप विंडोज़ ले लीजिएगा और जब आप विंडोज़ को क्लिक करेंगे तो आपका डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। अभी मैं फ़िलहाल कैंसिल कर देता हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैंने डाउनलोड किया हुआ है। तो इसको किस तरीके से कर सकते हैं मैंने दिखा दिया है। फिर आप इसको इंस्टॉल करने के लिए सो फोल्डर कर लीजिएगा, BlueJ का सॉफ्टवेयर दिख जाएगा। इसको आप डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। ये भी मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है तो फिलहाल मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। तो फाइनली जो है जब BlueJ आप लॉन्च करेंगे एप्लीकेशन तो इस तरीके का एप्लीकेशन आएगा। ये टेस्ट लिखा हुआ नहीं आएगा आपको इसमें, ये तो कोई एक एप्लीकेशन बनी हुई थी तो इसलिए ऐसा आ रहा है। तो मैं इसको डिलीट करके फिर से आपको दिखा देता हूँ, इस तरीके से आएगा। तो आप BlueJ में कोई नया प्रोग्राम बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, न्यू क्लास कर देना है। तो न्यू क्लास में क्लिक कीजिए और क्लास का नेम दे दीजिए। क्लास का नेम मीन्स प्रोग्राम का नेम, और इसी नेम से आपका आगे क्लास भी बनने वाला है। और इसमें क्योंकि java case sensitive letter software है तो यहाँ पर आप जो है जैसे टेस्ट में आपने टी कैपिटल लिखा है तो सभी के लिए आप क्या करेंगे, जा आगे जाके भी कैपिटल टी ही इस्तेमाल करेंगे। फिर आप इसको डबल क्लिक ओपन कर दीजिएगा। ये एक डिफ़ॉल्ट कोड दे रखा है, चाहें तो आप इसी कोड में अल्टरेशन कर सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं, या कंट्रोल ए करके इसको सेलेक्ट ऑल एंड डिलीट कर दीजिए। फिर आप क्या करिएगा, फिर से प्रोग्राम बनाएं। सबसे पहले आ जाएगा क्लास स्पेस क्लास का नेम, क्लास स्पेस क्लास का नेम आपने टेस्ट दिया था लास्ट टाइम, टी कैपिटल, इस तरीके से ओपनिंग ब्रेस लगा लीजिए और फिर एंटर। तो क्लोजिंग देख, देखिए खुद ही उसने लगा लिया है। फिर आ जाएगा पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन। तो पिछली वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था यहाँ पर कि वॉइड मेन का क्या रोल है, इसको फिर हम बाद में फिर से और इसको बात करेंगे। और स्ट्रिंग आर्क्स क्लोजिंग ब्रेस हो जाएगा, ओपनिंग, और फिर से एक सिंपल प्रोग्राम मैं बनाता हूँ आपको, हेलो java, है ना। तो एक आउटपुट अगर स्टेटमेंट अगर आपको दिखाना है आउटपुट स्क्रीन में तो इसके लिए होता है system dot out dot print L N. ये एक स्टेटमेंट है, ये एक फंक्शन है जो किसी भी आउटपुट को स्क्रीन में आपको शो कराता है। तो डबल यूनिट कोड में एक मैसेज दे दिया हेलो java और सेमी कॉलन करके इसको बंद कर दीजिए। और कंपाइल जब करेंगे तो आप देखिए टेस्ट में जो अभी लाइन्स आ रही थी या शेड आ रहा था वो हट गया और नीचे class compiled and no syntax errors.
ये आ गया है। तो इसको साइड से बंद कर दीजिएगा और इसमें राइट बटन क्लिक करिए और राइट बटन क्लिक करने के बाद आप वॉइड मेन फ़ंक्शन में क्लिक कर दीजिए, कॉल कर दीजिए इसको। यहाँ पर आपको कोई भी चेंजेस नहीं करने हैं, इसको एज इट इज़ छोड़ दीजिए और ओके कर दीजिए। ओके करेंगे तो एक आपका टर्मिनल विंडो या इसको आउटपुट विंडो भी हम कह सकते हैं, और इसका आपको आउटपुट मिल जाएगा हेलो java. तो इस तरीके से आप java का पहला प्रोग्राम कर सकते हैं। ये था पहला प्रोग्राम। फिर मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा चेंजेस करके इसी में। फिर से इसको डबल क्लिक कर लेते हैं और डबल क्लिक करेंगे तो इसके बाद ये फिर से क्लास आपका यानी प्रोग्राम ओपन हो जाएगा। इसमें आपको आपको मैं बताता हूँ वेरिएबल्स के बारे में, यानी वेरिएबल का यूज। तो बहुत सिंपल है, यहाँ पर एक लाइन इंसर्ट कर लेता हूँ और वेरिएबल डिफाइन कर लेते हैं। Integer x is equals to suppose ten semicolon, integer y is equals to twenty semicolon, और सम कर लेते हैं और s एक वेरिएबल ले लेते हैं is equals to x plus y, ये ऐसे। तो अब मुझे क्या करना है, एक सम को प्रिंट करना है, तो हेलो java की जगह पर सम इक्वल टू हम प्रिंट कर लेते हैं और प्लस फिर से हम वेरिएबल जिसमें आपका s यानी सम था उसको हम यहाँ पर रख लेते हैं। तो सम आपका मैसेज हो गया तो डबल इंवर्टेड कोट्स में आएगा, है ना, और जो एज इट इज़ प्रिंट करना है वो डबल इन्वर्टेड कोट्स में, और क्योंकि मुझे वेरिएबल यानी एस की वैल्यू शो करनी है तो इसको हम बाहर करेंगे। तो एक चीज़ और अभी मैंने दिखाया था सेड, ये पीछे कंपाइल करेंगे तो सेड हट गया, तो कंपाइल हो चुका है और नीचे नो सिंटैक्स एरर, साइड से बंद कर लीजिएगा। फिर से क्लास में राइट बटन क्लिक कीजिएगा, वॉइड मेन को आप ओपन कर लीजिएगा और यहाँ पर कोई चेंज नहीं करना है, ओके कर दीजिए। और अब आप देखेंगे आउटपुट ये देखिए, ठीक है, सम थर्टी हेलो java पहले वाला प्रोग्राम का आउटपुट था। ऐसा आप इसको कर सकते हैं। फिर से इसको क्लोज कर देते हैं। फिर से एक प्रोग्राम मैं और दिखाता हूँ आपको, इसको डबल क्लिक कर लीजिएगा, फिर से वही प्रोग्राम आ जाएगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पर नए प्रोग्राम के लिए। अब इसमें बहुत छोटा चेंजेस मैं और कर रहा हूँ, तो इस तरीके से हम लोग इसमें क्या कर सकते हैं, कोई भी चेंजेस, जैसे मैंने क्या कर दिया यहाँ पर डिवीजन के लिए मैं प्रोग्राम बना लेता हूँ और x बाई वाई इस तरीके से, और सम मैसेज की जगह पर मैंने क्या कर दिया, इसको डिवीजन में कर देता हूँ, तो ये हो जाएगा division, D I V I S I O N, division equals to, और एस की जगह पर मैं कर दूंगा डी, इसको डी कर देते हैं और फिर इसको हम कंपाइल कर लेते हैं और कम देखिए सेड हट गया है। फिर इसको कॉर्नर से क्लोज कर दीजिएगा, इसको राइट बटन क्लिक कीजिए, वाइड मेन को हम क्लिक करेंगे और यहाँ बिना कोई चेंज करे हुए ओके करेंगे। अब आप देखेंगे आउटपुट टर्मिनल विंडो में डिवीजन आ गया है फाइव, ठीक है। फिर से इसमें देखिए थोड़ा सा अल्ट्रेशन करके मैं आपको दिखाता हूँ, डबल क्लिक करेंगे। अब आपको मैं एक और दिखाता हूँ। अब इसमें थोड़ा सा चेंज करके x इक्वल्स टू मैंने कर लिया है। अब देखिए x की वैल्यू मैं पहले चेंज कर लेता हूँ और इसको मैं करूँगा x को चेंज और इसकी वैल्यू फाइव कर देता हूँ और y, y की वैल्यू मैं टू कर देता हूँ और d is equals to क्या आ जाएगा x बाई वाई, ठीक ही है। और इसको मैं फिर क्या करता हूँ, कंपाइल कर लेते हैं, एक बार देखते हैं आउटपुट अब क्या आता है। इसको क्लोज कर लेते हैं और राइट बटन क्लिक करते हैं, वाइट पेन को ओपन, और यहाँ पर कोई चेंज करे बिना ओके, ओके के बाद देखिए डिवीजन आया है two, five by two is equals to आया है टू, आना चाहिए था टू पॉइंट फाइव, क्यों नहीं आया? फिर से देखते हैं क्या हुआ ऐसा। तो अब क्या होता है कि इंटीजर का मीन्स बिना डेसिमल नंबर का वैल्यू है ना। अब देखिए इसको मैं कर लेता हूँ फ्लोट। फ्लोट क्या करता है, कोई भी अगर वेरिएबल आप फ्लोट डिफाइन करते हैं तो डेसिमल प्लेसेस यानी पॉइंट वाली वैल्यू भी स्टोर कर सकता है। लेकिन अभी हम इसको फिर से करके देखते हैं क्या होता है। आउटपुट एक बार चेक करिए और इसको मैं फिर से क्या करता हूँ, कंपाइल कर लेते हैं और इसको कंपाइल हो गया है, इसको क्लोज कर लेते हैं, राइट बटन क्लिक कर लेते हैं, ओपन कर लेते हैं और बिना चेंज करे ओके। अब 2.0 आ गया, लेकिन फिर भी 2.5 नहीं आया। अब क्या हुआ, मीन्स पिछली वाली वीडियो में मैंने आपको ये ज़रूर बताया था कि होता क्या है कि डी कैपेबल है पॉइंट वैल्यू स्टोर करने के लिए, पर होता है क्या है कि इंटीजर डिवाइड बाय इंटीजर जो है आपको इंटीजर ही देता है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर पार्सिंग करनी पड़ेगी, यानी इसको डाटा टाइप कन्वर्जन करना पड़ेगा। तो मैंने क्या कर दिया, float x, float x means five point zero by two, तो five point zero by two is हो जाएगा टू पॉइंट फाइव। कंपाइल, क्लोज और राइट बटन क्लिक करके इसको देखते हैं, वाइट मेन में देखते हैं, ओके करते हैं और आउटपुट देखिए 2.5, यही आउटपुट आपको चाहिए था, है ना। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, किसी भी फ्लोट वैल्यू को या डबल वैल्यू को ऐसे शो कर सकते हो। फिर से ये था आज का बहुत सिंपल लैंग्वेज में java का प्रोग्राम कैसे आप सीख सकते हैं। तो इसी तरीके से बहुत इजी लैंग्वेज में java सीखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, ताकि हर एक वीडियो का लिंक आपके पास जल्द से जल्द पहुंच सके। Thank you and bye bye.